हम एक ऐसे व्यक्तित्व को आपके साथ लेकर आए हैं जो इस देश के जवानों के केवल जीवित रहते ही नहीं, बल्कि उनके जाने के बाद भी उनके शहीद परिवारों के साथ जुड़े रहते हैं। जिंदा शहीद मनिंदर सिंह BITTA जी, आपका स्वागत है।
वंदे मातरम।
आज चलते चलते मैं आपसे हम बात करना चाहते हैं, क्योंकि जिस सेना से पूरा हिंदुस्तान इतना प्रेम करता है, आप इतना प्रेम करते हैं, उस सेना के जवान कश्मीर में बलात्कार करे ऐसा आरोप एक छोटा सा छुटभैया स्टूडेंट लीडर कन्हैया ने किया है। तो उसके ऊपर चर्चा इसलिए होना जरूरी है कि उसने बोला, उससे भी ज्यादा गंभीर बात यह है कि देश के मीडिया ने उस पर बहस छेड़ दी है। तो ऐसे में बड़ा दर्द होता होगा आपको भी।
मुझे कन्हैया पे इतना दर्द नहीं है, ये आज आया है कल चले जाएगा। इसने जो किया है, सबसे जो दर्द है वो बड़े-बड़े इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का मुझे दर्द है। उन्होंने कन्हैया को इस तरीके से पेश किया जो हमारे फौज के जवानों के ऊपर इतना बड़ा हमला किया। हमारे जवान सिर कटवा लेते हैं भारत माता की सीमाओं की रक्षा के लिए, हमारे के लिए, देश की जनता के लिए। और उसके सामने, कन्हैया के सामने वो खुद नारे लगते हैं, घर घर अफजल पैदा करेंगे, भारत मां के टुकड़े टुकड़े करेंगे, कश्मीर को आजाद कराएंगे। और उस तरीके से कई इलेक्ट्रॉनिक मीडिया चैनलों ने ऐसे उसको पेश किया जैसे उसने कारगिल का युद्ध जीता है, जैसे हमारे जवान सीमाओं की रक्षा करते हुए शहीद हुए हैं, जिनके सिर कट के चाहे उनसे बदला लेके आया है, इस तरीके से उसको पेश किया है।
हम्म। हम्म।
अगर उस तरीके से ना पेश किया होता, उसने भारत माता को तोड़ने की बात कही कैसे, उस तरीके से पेश किया होता, देश की जनता को शांति मिलती कि हमारा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, हमारा प्रिंट मीडिया के कुछ लोग अपनी जिम्मेदारी को संभालते हुए भारत माता की अगर एक तोड़ने की बात करता है, पूरा मीडिया भारत माता की आजादी की रक्षा करने की अपनी एक जगह के ऊपर खड़ा है।
हम्म। हम्म।
हाँ।
लेकिन ऐसा हुआ नहीं ना। ऐसा लग रहा है कि ये पूरा षड्यंत्र पूर्वक मीडिया ने प्लान बना के रखा था कि अब कन्हैया ऐसा बोलेगा और वो मीडिया आर्मी पे टूट पड़ेंगे।
एक मुझे पहली बार पता चला कि हम पॉलिटिशियन देशभक्त नहीं, देशभक्त तो हिंदुस्तान की जनता है। तो हिंदुस्तान की जनता ही अब फैसला करती है जब अपने कमेंट्स लिखती है।
हम्म।
अब देश की जनता फैसला करने लग गई, आप गलत बोले आप सही बोले।
बिल्कुल, क्योंकि उसको एक्सेस है उस पर कमेंट करने का।
कन्हैया देशद्रोही है और देशद्रोही रहेगा।
हाँ। हम्म।
जी।
लेकिन आज उसको हीरो की तरह पेश किया जा रहा है और उससे भी बुरी बात कि उसका आर्मी के ऊपर होने वाले अटैक को भी सही ठहराया जा रहा है।
देखो, उसके पीछे ये क्लियर बातें हैं जो राजनाथ जी ने कहा वो बिल्कुल सही कहा, मैं उनकी बातों से सहमत हूं। आईएसआई की फंडिंग आ रही है, आईएसआई का रोल है, ये हो ही नहीं सकता कि दिल्ली के अंदर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लग जाएं, दिल्ली के अंदर यूनिवर्सिटी के अंदर भारत को तोड़ने की बात आ जाए, ये हो ही नहीं सकता।
हम्म, हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
इसके पीछे कोई ना कोई बहुत बड़ी साजिश है।
हम्म।
एक वो स्टूडेंट लीडर भगत सिंह और एक ये देशद्रोही कन्हैया स्टूडेंट जो वो भगत सिंह की भारत माता के टुकड़े टुकड़े करने की बात करते हैं और हम मीडिया के लोग कहते हैं नहीं जी ये तो बोल ही नहीं रहा था। अरे बोल नहीं रहा,
ये तो आजादी है, ये है, वो है,
आजादी है, पर भारत मां को तोड़ने की, जहां हमारे हजारों जवान शहीद हो गए, जवानों ने सिर कटवा ले, रोज जवानों की लाशें आती हैं, शहादत होती है, उनके, उनको बदनाम करने की साजिश हो, घर घर अफजल पैदा करने की बातें हो, उसके लिए इस भारत के अंदर आजादी किसी को नहीं है, ना होने देंगे।
बिल्कुल। और भारतीय सेना का रिकॉर्ड भी देखा जाए तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर दुनिया भर में जितनी सेना है उन सेना में सबसे ज्यादा समर्पित, सबसे कम संसाधनों में सबसे ज्यादा आउटपुट देने वाली और अपनी जनता के बीच लोकप्रियता में दुनिया में भारत की सेना एक नंबर पे है। ऐसी सेना को बदनाम किया जा रहा है इसलिए क्योंकि कश्मीर को अलग करने का, हिंदुस्तान को अलग करने का षड्यंत्र पर।
एक चौहान साहब, एक बात, एक बात समझ स्पष्ट तौर पे आपको कह दूं, बार बार कश्मीर को अलग करने की बात होनी, पाकिस्तान की तरफ से होनी, पॉलिटिकल पार्टियों की तरफ से होनी, ये मैं आपको स्पष्ट कह दूं, ऑक्यूपाई कश्मीर एक दिन लहे लेके रहेंगे।
हम्म।
ये कश्मीर ना गया है, ना जा सकता है, ना जाने देंगे। ये जब जाएगा हमारी लाशों से गंदी हनेरी की तरह निकल के चले जाएगा, ये कभी नहीं जा सकता।
ये सेना की बात है। उसके बाद हम आते हैं, कन्हैया की बात निकली है तो जेएनयू या हमारे यूनिवर्सिटियों के जो कैंपस होते थे वहां से देश का युवा, देश का भविष्य, देश का सामर्थ्य निकलता था। आज देश के गद्दार बन रहे हैं।
पंजाबी में कहा, कहावत है, बिल्ली थैले से बाहर आ गई।
हम्म।
सच जो था झूठ और सच सामने आ गया। सरकारें जब भारत माता पे आंच आ जाए तो दूसरी पार्टियों से क्यों घबराती हैं, उनसे क्यों डरती हैं?
हम्म।
सवाल पार्टियों का नहीं है, सरकारों का नहीं है। सवाल सबसे बड़ा ये, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी, हमारा शिक्षा का इतना बड़ा केंद्र, जहां से हम कई आईपीएस, आईएएस, फौज, बड़े बड़े साइंटिस्ट अब्दुल कलाम की तरह, किरण बेदी की तरह तैयार कर सकते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म।
अब क्या चाहिए सरकार को?
हम्म, हम्म।
वहां से कन्हैया जैसों को निकाले बाहर, शुरुआत हो चुकी है।
हम्म। हम्म, हम्म।
चार महीने के लिए यूनिवर्सिटी को करे बंद, पूरी इंटेलिजेंस करे, पूरा रिसर्च ऑपरेशन करे, और जितने भी बुरे आदमी हैं इनको निकालें।
हम्म। हम्म।
कांग्रेस, बीजेपी, सीपीएम, सीपीआई, किसी की यूनियन अंदर नहीं होनी चाहिए।
हम्म।
ये एफिडेविट पे लिखा जाए, कोई पांच साल के लिए यहां
पॉलिटिकल पार्टी का यूनियन होना ही नहीं चाहिए।
यूनियन नहीं होना चाहिए एजुकेशन सेंटर में, और एजुकेशन सेंटर चलना चाहिए। जो प्रोफेसर जो लड़कों को भड़काते हैं, जो कश्मीर की बातें करते हैं, जो खालिस्तान की बातें करते हैं, जो नॉर्थ ईस्ट को तोड़ने की बात करते हैं, उनको निकाल के बाहर फेंके।
हिंदुइज्म को बदनाम करते हैं,
ये सरकार का काम है। अच्छे टीचर, अच्छे प्रोफेसर वहां लाएं। कैसे यूनिवर्सिटी है, क्या गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी नहीं चलती? क्या वहां खालिस्तान के नारे चल लगते हैं? क्या पंजाब यूनिवर्सिटी नहीं चलती? क्या खालिस्तान के नारे लगते हैं? नहीं, यहां भी ऐसा होना है।
बिल्कुल।
हमारी सरस्वती, सरस्वती है यहाँ पे, यहाँ हमारा स्टूडेंट देश की रक्षा करने के लिए तैयार होगा। सख्त स्टैंड ले।
और भारत माता की कसम लेके निकाल के इनको बाहर फेंके। जो मैं जो पिछले समय पे जो दो चार इंटरव्यू पे जो वायरल हुआ, जो मुझे पता है, मुझे इन चीज़ों का बिल्कुल नॉलेज नहीं, जो मुझे एहसास हुआ।
बिल्कुल।
आप बिल्कुल इस गलतफहमी में मत रहिए। ना हमारे नेता रिज़ल्ट निकालेंगे, ना हमारी पार्टियाँ रिज़ल्ट निकालेंगी। अब देश की जनता सबसे बड़ी देशभक्त है, ये तो मैंने देख लिया। कभी भी वक्त आएगा, लोग तो उस वक्त निकालेंगे, उसी वक्त लोग हिसाब चुका देंगे। ये नेता तो कितने होंगे नेता जी?
हम्म उड़ा देंगे ऐसे।
200 होंगे, हज़ार होंगे, बीस हज़ार होंगे, एक लाख होंगे।
हाँ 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 बिल्कुल।
जनता तो करोड़ों है, जनता भारत माँ को प्यार करती है, नेताओं को, पार्टियों को प्यार नहीं करती।
लेकिन इस देश में ऐसे भी नेता है जो कहते हैं कि भले गर्दन पे छुरी रखो लेकिन भारत माता की जय नहीं कहेंगे और वो संसद में है।
ऐसा है ऐसा है, बिहार में जमानत जब्त हो गई, अब यूपी में जमानत जब्त हो जाएगी, ये लोगों को सब फॉरेन से फंडिंग आती है। ये वो ओबीसी इनको पता नहीं है, जो ये ऐसी बातें करते हैं, ये वो भारत जहाँ गुरु गोविंद सिंह महाराज ने अपने चार साहबजादों को, बच्चों को नियों में चनवा दिया। गुरु तेग बहादुर जिनको कहते थे हिंद की चादर, चांदनी चौक में तत्ती लोहों पे अपने अपने जीवन को दिला दिया। मैं इनको ये कह देना चाहता हूँ, गुरु गोविंद सिंह जी ने ये जो पगड़ी हमारे सिर पे पहनाई है ना, ये मौत का कफन है। मजलूमों की रक्षा करते हुए सेकुलर मुसलमान, हिंदू समाज और ईसाई और सबकी रक्षा, सिखों की रक्षा करते हुए हमने अपनी, उन्होंने मजलूमों ने कुर्बानी दी है। मजलूमों को बचाने के लिए हमारे गुरुओं ने कुर्बानी की। हमारे पे ये मौत का कफन है। आधा जीवन का शरीर का हिस्सा दे दिया। अभी भी देश का सेकुलर मुसलमान हो, हिंदू हो, ईसाई हो, उनकी रक्षा के लिए आधा भी दे देंगे। ये गलत फहमी में है। गुरु गोविंद सिंह के इतिहास को देखें। औरंगज़ेब बनने की कोशिश ना करें, अकबर बनने की कोशिश करें जो एक सेकुलर था। ये तो औरंगज़ेब बनने की कोशिश करते हैं। औरंगज़ेब का ज्यादा समा नहीं रहा था।
भारत भारत माता की जय ना कहने का उन्होंने कहने के बावजूद देश के नेता उनका समर्थन कर रहे हैं और समर्थन करने वालों में देश के सारे राजनेता हैं।
मैं मैं आज आपको बिल्कुल स्पष्ट कह दूँ,
नहीं ओवैसी को सजा तो मिलनी चाहिए ना कुछ तो।
देखो सरकार के हाथ बहुत लंबे हैं। सरकार क्यों डर रही है मुझे समझ से बाहर है। बहुत सरकार को सख्त स्टैंड लेने की ज़रूरत है। ये सवाल भारत माँ का नहीं है और किसी पॉलिटिकल पार्टी के तरले नहीं मार रहे हैं। फोर्सेज लगाए, जो केस बनता है इनके ऊपर बनाए, एक्सपोज करें, मीडिया एक्सपोज करें।
हम्म।
अब आप देखना, ये कह दिया मेरे गर्दन पे, अब देख लेना कल से उनका इंटरव्यू बड़े बड़ा जैसे कन्हैया का हुआ, उसको हीरो बना के ये कारगिल का युद्ध जीता है।
सारे ले रहे हैं। कुछ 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 चैनल तो ऐसे है कि वो ओवैसी ओवैसी अगर बाथरूम में जाके फ्लश दबाता है तो उसकी भी न्यूज़ लगाते हैं।
नहीं, इसने कारगिल का कारगिल का युद्ध, हाँ हाँ, ये कारगिल का युद्ध जीता है, इन्होंने जवानों के लिए बड़ा किया है, ये हमारे हिंदुस्तान के हीरो हैं।
हाँ।
कौन बनाता है? क्या क्या कभी जो शहीद हुए लोग पार्लियामेंट के अंदर जिन्होंने कांग्रेस, बीजेपी, सीपीएम, सीपीआई सब नेताओं को बचा दिया, क्या उनका किसी आपको छोड़ के एक दो और चैनलों ने छोड़ के बड़े बड़े चैनलों ने बुला करके सामने इनके बिठा के कभी बातचीत की? ना। तीन चार पार्टियाँ इकट्ठी हो जाती हैं, कंधार से शुरू करते हैं, छब्बीस ग्यारह दीना नगर पे खत्म कर देते हैं। क्या ये लोगों के साथ धोखा नहीं है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया कर रहा?
पूरा पूरा धोखा है, बिल्कुल।
क्या धोखा नहीं है? क्या है, क्या मतलब ये?
और उसमें से कुछ पत्रकार कहते हैं मैं देशद्रोही हूँ।
नहीं, है? नहीं, हमारे सामने बुलाए ना, हमको क्यों नहीं बुलाते?
हम्म हम्म
क्यों नहीं बुलाते हमको? आप तो बुला लेते, मेहरबानी आपका देश के लिए आपका प्यार है, हमें बुला लेते, ये क्यों नहीं बुलाते? पता है, सीधा ठोक के जवाब देंगे, इसलिए हमें नहीं बुलाते, हमें जवाब देना। हम देश की जनता को जगाएँ, दुनिया के अंदर करोड़ों हिंदुस्तानियों को जगाएँ, ये हिंदुस्तान के अंदर क्या हो रहा है। ये तो एक पार्टी से शुरू करते हैं, दूसरी पार्टी से खत्म कर देते हैं। ये ये क्या डिस्कशन है? ये तमाशा है, ये डिस्कशन है?
बिल्कुल
ये डिस्कशन नहीं है। हिंदुस्तान के लोगों को बता देना चाहता हूं, ये रोज टीवी के अंदर आप पॉलिटिकल पार्टियों के तमाशे देखते हैं और जो शहीद हो जाते हैं उनके परिवारों को आज तक कोई नहीं पूछता।
बिल्कुल
ये मैं, ये मेरी, मैं रोज इन परिवारों को देखता हूं, कोई नहीं उसको पूछता। हम क्यों किसी को कहें हमें बुलाइए, क्यों कहें? हम नहीं कहते, जो बुलाते हैं उनकी मेहरबानी, हमें को फोटो नहीं दिखाना है।
बिल्कुल। नहीं, हम तो है ना, हम आपकी आवाज को हिंदुस्तान के घर घर में पहुंचाएँगे। हमें गारंटी है कि आपकी आवाज जब घर में जाएगी तो दिल के अंदर भी जाएगी और वो दिल हिंदुस्तानी है। ओवैसी पे वापस लौटते हैं। ओवैसी हुआ या उसका वो नमक हराम भाई है अकबरुद्दीन ओवैसी, वो छोटा वाला जिसको कि अब तक फांसी हो जानी चाहिए थी, अभी तक वो बेल पे बाहर है, दस हजार रुपए के बेल पे।
अरे अरे आप क्या कह रहे हैं? आप जो कसूरवार है, जो भारत माता को तोड़ने की बात करता है, जो देश को बदनाम करने की बात करता है, उसको एचकन पहनी हुई और फिर उसको जीप में बैठाते हैं, फिर मीडिया वाले फोटो लेते हैं, ये क्या? ये तो नेता बनता आदमी ऐसे, जैसे कन्हैया को मीडिया ने नेता बनाया, ये तो नेता बनते, इनकी वोट बैंक बनती है। ये तो पॉलिसी को सरकारों की बननी चाहिए कि देशद्रोही का कोई भी काम करेगा उनके खिलाफ ये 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 एक्शन होगा।